प्राइवेट कर्मचारियों को मिलेगी सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक pension. आठ करोड़ लोगों को हो सकता है फायदा। E P S pension E P F O E P S pension. सरकारी कर्मचारियों के लिए यूनिफाइड PensionScheme U P S की मंजूरी के बाद निजी क्षेत्र के लिए भी pension सुधार की मांग ने जोर पकड़ लिया है। ई पी एस पंचानवे राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने प्राइवेट सेक्टर के लिए न्यूनतम मासिक pension सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग कर रही है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस मांग पर विचार करने का आश्वासन दिया है। डॉट हैदराबाद केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए यूनिफाइड PensionScheme U P S की घोषणा के बाद निजी क्षेत्र की कंपनियों में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए pension में सुधार की मांग जोर पकड़ रही है। यू पी एस के तहत सरकारी कर्मचारियों को न्यूनतम दस हजार रुपये प्रतिमाह pension का प्रावधान किया गया है और अगर वे पच्चीस साल की सर्विस पूरी करने के बाद रिटायर्ड होते हैं तो उन्हें मूल वेतन का पचास प्रतिशत pension के रूप में मिलेगा। वहीं प्राइवेट सेक्टर में नौकरी कर रहे कर्मचारियों को कर्मचारी pension योजना उन्नीस सौ पंचानवे ई पी एस पंचानवे के तहत वर्तमान में केवल एक हजार चार सौ पचास रुपये औसत मासिक pension मिलती है, लेकिन यू पी एस की घोषणा के बाद निजी क्षेत्र के कर्मचारी इसे बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक pension की मांग कर रहे हैं। M A M increase E P S ninety-five minimum pension to seven thousand five hundred P M. The seventy-eight lakhs old pensioners are waiting for your response. Salute to Raut sir. Rajiv Bhatnagar, at the rate Rajiv Bhatnagar छह, इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस। हाल ही में pension भोगियों के संगठन ई पी एस पंचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति के प्रतिनिधिमंडल ने नई दिल्ली में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात कर न्यूनतम pension को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह किए जाने की मांग की थी। सीतारमण ने प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों को आश्वासन दिया कि सरकार उनकी मांगों को लेकर गंभीर है और निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के हितों के लिए उचित कदम उठाएगी। सीतारमण ने E P F O के प्रस्तावों पर भी गंभीरता से विचार करने का आश्वासन दिया है। सरकार वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध। ई पी एस पंचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति एन ए सी में करीब अठहत्तर लाख सेवानिवृत्त पेंशनर्स और औद्योगिक क्षेत्रों के सात दशमलव पाँच करोड़ कर्मचारी शामिल हैं।
एन ए सी ने एक बयान में कहा है कि प्रतिनिधिमंडल को आश्वस्त करते हुए वित्त मंत्री सीतारमण ने कहा कि सरकार EPFO द्वारा सुझाए गए प्रस्तावों पर गंभीरता से विचार कर रही है। उन्होंने आश्वासन दिया कि सरकार पेंशनर्स के लिए वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है और इसका समाधान निकाला जाएगा। करोड़ों लोगों को होगा फायदा। बता दें, बीते अगस्त महीने की शुरुआत में ईपीएस पंचानवे एनएसी के प्रतिनिधियों ने केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया से भी मुलाकात की थी। मंडाविया ने आश्वासन दिया था कि सरकार उनकी मांग को पूरा करने के लिए जरूरी कदम उठाएगी। अगर सरकार समिति का मांगों को पूरा करती है कि EPFO से जुड़े करोड़ों लोगों को फायदा होगा। ईपीएस पेंशनर्स के लिए पूर्ण चिकित्सा कवरेज की भी मांग। ईपीएस पंचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति लंबे समय से निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए pension में सुधार की मांग कर रही है। समिति के सदस्य इसको लेकर विरोध प्रदर्शन भी कर चुके हैं। pension सुधार के अलावा समिति की मांग है कि ईपीएस सदस्यों और उनके पत्नी को पूर्ण चिकित्सा कवरेज भी प्रदान किया जाए। समिति के अध्यक्ष अशोक राउत का कहना है कि pension भोगी पिछले आठ वर्षों से न्यूनतम pension में वृद्धि की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार उनकी मांगों पर ध्यान नहीं दे रही है। डॉट ईपीएस pension में कर्मचारी की मृत्यु के बाद पत्नी और बच्चों को मिलेंगी pension. देखें नया नियम। pension में कर्मचारी की मृत्यु के बाद पत्नी और बच्चों को मिलेंगी pension. देखें नया नियम। EPFO न सिर्फ भविष्य के लिए पीएफ खाते में आपका पैसा बचाता है, बल्कि रिटायरमेंट के बाद आपको pension की सुविधा भी मुहैया कराता है। कर्मचारी pension योजना EmployeeBenefits PensionScheme एक ऐसी ही योजना है जहां निजी कर्मचारियों को भी pension सुरक्षा मिलती है। EPFO ने साल उन्नीस सौ पंचानवे में इस योजना को और आकर्षक बनाते हुए इसका नाम बदलकर ईपीएस पंचानवे pension फंड कर दिया। ईपीएस pension में कर्मचारी की मृत्यु के बाद पत्नी और बच्चों को मिलेंगी pension. देखें नया नियम। कर्मचारी pension योजना EmployeeBenefits PensionScheme एक ऐसी pension योजना है जिसमें EPFO कर्मचारी के साथ उसके पूरे परिवार को pension की सुविधा मुहैया कराता है। इस योजना को चुनने वालों को कई अन्य सुविधाएं भी दी जाती हैं। करीब पचहत्तर लाख पेंशनर्स इस समय ईपीएस पंचानवे योजना के लाभार्थी हैं। इसके अलावा EPFO से करीब छह करोड़ सब्सक्राइबर भी जुड़े हैं, जिन्हें हाल ही में ईपीएस पंचानवे pension फंड योजना चुनने का विकल्प दिया गया है। यह योजना रिटायरमेंट पर न्यूनतम और गारंटीड pension की सुरक्षा मुहैया कराती है। ऐसे लें EmployeeBenefits PensionScheme का लाभ।
इस कर्मचारी pension योजना EmployeesPensionScheme को चुनने वाले कर्मचारी अगर न्यूनतम दस साल तक नौकरी करते हैं और अट्ठावन साल की उम्र में रिटायर होते हैं तो उन्हें गारंटीड pension का लाभ मिलता है। यह E P S pension pension fund किसी भी परिस्थिति में एक हजार रुपये प्रति माह से कम नहीं होगी। रिटायरमेंट के बाद कर्मचारी को आजीवन इस pension का लाभ मिलता है। E P S pension में कर्मचारी की मृत्यु के बाद पत्नी और बच्चों को मिलेंगी pension. Pension भोगी के साथ अगर कोई अनहोनी हो जाती है तो उसकी पत्नी को E P S pension pension fund का लाभ दिया जाता है। हालांकि पत्नी को मिलने वाली pension की राशि कर्मचारी की pension की पचास फीसदी ही होगी। इसका मतलब यह है कि अगर पति को दस हजार रुपये pension मिलती थी तो उसकी गैरमौजूदगी में कर्मचारी pension योजना EmployeesPensionScheme में आपकी पत्नी को पाँच हजार रुपये pension दी जाएगी। E P S pension fund में पच्चीस साल की उम्र के बच्चों को मिलती है pension. इतना ही नहीं, अगर पति पत्नी दोनों जीवित नहीं हैं तो उनके बच्चों को E P S pension fund का लाभ मिलेगा। योजना के तहत दो बच्चों को पच्चीस साल की उम्र तक pension का लाभ मिलता है। यह मूल pension का पच्चीस फीसदी है। यानी अगर कर्मचारी pension योजना EmployeesPensionScheme में मूल pension दस हजार रुपये थी तो बच्चों को दो दशमलव पाँच हजार रुपये pension दी जाएगी। EmployeesPensionScheme में ऐसे जमा होता है फंड। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो हर महीने आपकी सैलरी का बारह फीसदी हिस्सा कटकर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन E P F O को भेजा जाएगा। इतनी ही रकम नियोक्ता की ओर से भी खाते में जमा की जाती है। नियोक्ता के बारह फीसदी योगदान में से सिर्फ तीन दशमलव छह सात फीसदी ही E P F खाते में जमा होता है। बाकी आठ दशमलव तीन तीन फीसदी E P S pension fund खाते में जमा होता है। आपने छह महीने नौकरी की हो या पंद्रह साल, नियमों के तहत आप जब चाहें E P F का पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन ई पी एस के मामले में ऐसा नहीं है। इसके लिए आपको कर्मचारी pension योजना EmployeesPensionScheme निकासी से जुड़े नियमों को समझना चाहिए।